नमस्कार बच्चों, आज हम आपको जम्मा का सवाल सिखाने जा रहे हैं जम्मा का चिन कुछ इस प्रकार होता है, ये देखिए, कुछ इस तरहां और इसका मतलब होता है जोड देना, यानि सब को मिला देना, जोड देना, जम्मा हमारा इकाई वाले घर में, यानि तीलियों वाले घर में, आठ और पांच अंक लिखा हुआ है, जिसे हमें जोड ना है, जम्मा करना है चलिए, हम आठ और पांच को तीलियों के माध्यम से दर्शाते हैं आठ, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नीचे लिखा हुआ है पांच एक, दो, तीन, चार, पांच, हमने दी हुई संख्याओं के बराबर तीलिया यहाँ पर लगा दी आठ और पांच को जम्मा कर देंगे चलिए कर लेते हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा हमें तेरा यहाँ पर लिख देंगे इसी सवाल को हम और स्पष्ट करते हुए आपको समझा देना चाहते हैं जैसा कि हमने पहले भी बताया है कि तीलियों वाले घर में सिरफ एक से नौ तक की अकेली संख्याएं ही रह सकती हैं पर हमारा तेरा आया तो हमने इसमें तीलियों वाले घर में लिखा है और एक बंडल वाले घर में लिखा है वो किस तरह लिखा गया है यह हम आपको समझा देते हैं जब यहाँ तेरा तीलिया हुई तो मकान मालिक ने कहा कि 10 तक की गिंती बंडल वाले घर में चले जाए रहने के लिए बचे हुए मेरे यहां रहेंगे तो दस तक के जो हमारी टीलियां थी वो इखटी होकर के दस टीलियां इखटी होकर बंडल वाले घर में आ गई बंडल बना करके और वो बंडल के घर में आ गई तो यहां रह गई तीन तीलियां जो हमने यहां टीलियों के घर में दिखाई हैं और एक दस का बंडल यहां है जो हमने यहां दरशा दिया है इस प्रकार हमारा टोटल हो गया तेरह वन थ्री थरटीन दस तीन तेरह धन्यवाद दोस्तों